दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं टोटल दो स्टॉक्स के बारे में, अडानी विलमार के बारे में और साथ ही साथ अडानी पावर के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं यूएस के बाजार में, तो डाउ जोन्स के अंदर काफी अच्छी तेजी देखने को मिल रही है, ऑलमोस्ट चार सौ सैंतीस पॉइंट की तेजी यहां पर वीडियो बनाने तक हमें डाउ जोन्स के अंदर देखने को मिल रही है। साथ ही साथ नैस्डैक की बात करें तो नैस्डैक के अंदर भी एक सौ इकतालीस पॉइंट की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। ओवरऑल मार्केट काफी ज्यादा पॉजिटिव है यूएस का, जिस कारण से यहां पर प्रेडिक्शंस लगाए जा रहे हैं कि इंडिया बाजार भी काफी अच्छा देखने को मिल सकता है कल के दिन आपको। और उसके पीछे का रीजन भी है, जहां यूएस में क्वार्टर थ्री के अर्निंग सीरीज देखने को मिल रही है, वहीं इंडिया के अंदर क्वार्टर टू की अर्निंग सीरीज चल रही है। और इस वीक में निफ्टी फिफ्टी की काफी दिग्गज कंपनियों के रिजल्ट यहां पर आने वाले हैं। बात करें अडानी पावर की, तो अडानी पावर के अंदर आज के दिन तेजी के प्रतिशत को नोट करें तो एक दशमलव पांच सात यानी कि डेढ़ प्रतिशत से ज्यादा की तेजी देखने को मिल रही है। बात करें अडानी पावर को लेकर क्या न्यूज निकल कर आ रही है, तो India needs just decommissioning of coal fired power plants, यानी कि एक सर्टेन लिमिट होती है कोल पावर प्लांट की और उसके बाद में उस प्लांट को पूरी तरीके से डीकमीशनिंग किया जाता है। लेकिन अब यहां पर जो यूनियन मिनिस्टर है उनकी तरफ से काफी बड़ी अपडेट आते हुए देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं union minister of coal mines and parliamentary affairs Pralhad Joshi on Monday called upon public sector undertaking to compete with private sector coal mine auction, यानी कि अभी तक जो कोल माइन के ऑक्शंस होते थे उसमें प्राइवेट सेक्टर को एंट्री नहीं मिलती थी, लेकिन अब यहां पर गवर्नमेंट अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए जो इंडिया के अंदर पावर कंजम्पशन की डिमांड बढ़ रही है उसको फुलफिल करने के लिए यहां पर जितनी भी प्राइवेट सेक्टर कंपनियां हैं उनको भी कोल माइंस के अंदर ऑक्शंस लगाने के लिए अलाउ कर रही है। आप देख सकते हैं 64 coal mines have been successfully auctioned so far under commercial auctioning launch in 2020। काफी पॉजिटिव न्यूज अडानी पावर के लिए आते हुए देखने को मिल रही है। साथ ही साथ कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट भी हमें काफी स्ट्रॉन्ग क्वार्टर वन के अंदर देखने को मिल चुके हैं। तो यदि आपने अडानी पावर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहां पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड कर सकते हैं। ये शेयर्स काफी अच्छे रिटर्न्स आपको फ्यूचर में बनाकर दे सकता है। बात कर लेते हैं अडानी विलमार के बारे में, जहां पर आज के दिन आपको इस शेयर के अंदर पांच प्रतिशत की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। इस तेजी के पीछे के रीजन को जानने की कोशिश करें तो अडानी पावर ने रीसे अडानी विलमार ने रिसेंटली एक अपडेट शेयर करी थी जिसमें उन्होंने बताया था कि उनके जो क्वार्टर टू के रिजल्ट है उसमें सिंगल डिजिट ग्रोथ आपको देखने को मिल सकती है, जिस कारण से यहां पर आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। यानी कि जो एडिबल ऑयल के प्राइसेस थे उस पर गवर्नमेंट की तरफ से कंटिन्यूसली कटौती करी गई थी और उसका एक negative impact Adani Wilmar, Patanjali foods जैसे शेयर्स के ऊपर देखने को मिला था। लेकिन रिसेंटली मैंने आपके साथ एक अपडेट शेयर करी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि फेस्टिवल सीजन के अंदर जो एडिबल ऑयल के प्राइसेस है उसमें अगेन लगभग 12 से 15 रुपए की तेजी देखी जा रही है, जिसके चलते इन कंपनियों को काफी बेनिफिट मिलने वाला है। तो इसका इंपैक्ट तो हमें क्वार्टर थ्री में देखने को मिलेगा, लेकिन पॉजिटिव इंपैक्ट अभी हमें उनकी शेयर प्राइस में ऑलरेडी देखने को मिल चुका है। तो यदि आपने अडानी विलमार के अंदर भी इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहां पर भी अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। ये शेयर्स भी आपको लॉन्ग टर्म में काफी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है।
तो ये क्विक अपडेट्स थी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।